Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो पूरी तरह से डेडिकेटेड है बिगनर्स के लिए। अगर गलती से दोस्तों आपसे किसी भी कुर्ती का या फिर ब्लाउज़ का आर्म होल छोटा कट जाए या फिर बाजू छोटी कट जाए तो आप उसे किस तरीके से बड़ा कर सकते हो, आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेगा। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, अगर आप सिलाई का शौक़ रखते हो, घर बैठकर सिलाई सीखना चाहते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। इस स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीखते हैं कुछ नया। तो दोस्तों आप जैसा कि देख सकते हो, मेरे पास ये एक कुर्ती है और कुर्ती की कटिंग भी कर ली, गला भी बना लिया, साइड की फिटिंग भी कर ली। अब हमें इसकी लगानी है बाजू। और दोस्तों जब मेजरमेंट के हिसाब से हम कटिंग करते हैं, अक्सर जो गलती हो जाती है बिगिनर से, तो अब जैसे कि इसमें गलती ये हुई है कि ये तो इसके बाजू हैं, आप देख सकते हो ये इसके बाजू हैं। अब जब बाजू को हमने इसमें लगाना है तो ये देखिए इस तरह से जब इसको मैं लगाऊंगा तो आर्म होल सिर्फ यहीं तक आ रहा है, जबकि बाजू की फिटिंग हो रही है यहाँ पर, यानी कि आर्म होल छोटा है। अगर आपके साथ भी ऐसा हो जाए, गलती से आपका आर्म होल छोटा कट जाए, तो आपको किस प्रकार से उसे बड़ा करना है। तो बड़ा करने के लिए दोस्तों ये देखिए, जैसे यहाँ से लेकर यहाँ तक आप देख लें, बाजू की फिटिंग का निशान ये है और आर्म होल का ये है। तो आपको क्या करना है, आपको उसी हिसाब से दूरी नाप लेनी है। जैसे कि ये देखिए यहाँ से जो डिस्टेंस है कितना है, ये आर्म होल की फिटिंग का निशान है ये वाला, ठीक है। और आपको जो फिटिंग है, ऐसा नहीं है कि आप ये सोचो कि इससे सिलाई को मैं इधर लगा दूंगा तो आर्म होल बड़ा हो जाएगा। आर्म होल तो उससे आपका थोड़ा बड़ा हो जाएगा, लेकिन सूट लूज़ हो जाएगा। आपको इस तरीके से आर्म होल को बड़ा करना है कि आपका आर्म होल बड़ा हो जाए और सूट की फिटिंग में भी कोई फ़र्क नहीं पड़े। तो ये देखिए अब ये बाजू तो उसकी ठीक है, लेकिन आर्म होल छोटा पड़ गया। तो आपको क्या करना है, ये दूरी को नापना है। ये देखिए इस प्रकार से इसको यहाँ पर रखना है और ये जो टोटल दूरी यहाँ से कितनी है वो है लगभग एक इंच। तो अब आपको क्या करना है, आपको देखिए इस प्रकार से इसको रखना है सूट को बिल्कुल सीधा। अब उठाना है आपको क्या, चौक और इंची टेप। यहाँ से एक इंच नीचे आना है आपको, ये देखिए इस प्रकार से ये एक इंच पे निशान लगा दिया, इधर भी और इधर भी ये एक इंच पे मैंने निशान लगा दिया। अब आपको क्या करना है, अब आपको उठानी है कैंची और कैंची को इस प्रकार से लेकर आए सीधा, ये देखिए। और ये जो सिलाई है इस सिलाई को यहाँ से आप इस प्रकार से कट कर दें, इधर से और इधर से। अब आपको क्या करना है, अब आपको उठाना है चौक और ये जो फ्रंट आर्म होल है इसको धीरे धीरे इसी शेप में लेकर आए, कहाँ तक, ये जो निशान लग रहा है आपका एक इंच पर, ये देखिए इस प्रकार से फ्रंट आर्म होल हो गया। अब इसी शेप में, क्योंकि पीछे का आर्म होल थोड़ा बड़ा होता है, इसको हल्का सा ऐसे आपको इस प्रकार से गोलाई देनी है। अब इसी प्रकार से आप इधर से भी कटिंग कर सकते हो।
ये इसका पीछे का आर्म होल है। तो अब मैं आपको नाप के दिखाता हूँ कि देखिए सूट की जो फिटिंग की सिलाई वो एज it is वहीं की वहीं है और आपका जो आर्म होल है, आर्म होल को जब आप इस प्रकार से नापोगे तो ये देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक आपकी जो फिटिंग है बाजू के साथ बिल्कुल परफेक्ट आएगी। तो दोस्तों ये है तरीका, अगर आपका आर्म होल छोटा कट जाए उसे आपने बड़ा कैसे करना है। इसको ऐसा नहीं कि आप लूज़ कर दो, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। अच्छा, अब आपको एक दूसरी चीज़ ये बताता हूँ कि आर्म होल का तो मैंने आपको बता दिया कि आर्म होल को आपको कैसे बड़ा करना है। अब गलती कई बार ऐसी भी हो जाती है जब आपका आर्म होल छोटा कट गया तो हो सकता है कि कुछ बिगिनर ऐसे होते हैं कि आर्म होल के हिसाब से बाजू जो होती है ना, बाजू को भी छोटा काट लेते हैं। जैसे कि अब ये जो बाजू है, जो पहले आर्म होल कटा हुआ था ना, यहाँ से जो मैंने एक इंच कपड़ा काटा है, ठीक है, उसी कपड़े के हिसाब से आप देख सकते हो, ये देखिए बाजू भी कटिंग कर ली थी लेकिन बाजू छोटी पड़ गई। और अगर आप जब आर्म होल को बड़ा करते हो और बाजू भी आपने जो पहले छोटी काट ली है तो बाजू को भी अगर बड़ा करना हो, यानी कि कहने का मतलब ये है कि अब आर्म होल आपका सही है लेकिन बाजू आपकी छोटी पड़ रही है तो आपको क्या करना है, तो उसके लिए सिंपल सा फार्मूला बताता हूँ आपको। ये देखिए जैसे ये बाजू ये छोटी पड़ रही है तो इसको क्या करें, पहले यहाँ से सबसे पहले सीधा कर लें। ये देखिए ये जो तिरछापन है ना ये वाला, इसको यहाँ पे सीधा एक निशान लगाएं, यहाँ से काट के इसको अलग कर लें। इसको मैंने अलग कर लिया। अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे लगाने हैं चार छोटे छोटे जोड़। ये देखिए ये कपड़ा है मेरे पास एक, ठीक है, ये डबल है कपड़ा। अब डबल को आपने इस प्रकार से फोल्ड कर लेना है ताकि बाजू आपकी कंप्लीट हो सके, पूरी हो सके। इसको इसके सामने रखना है आपने इस प्रकार से, ठीक है। और इस निशान को थोड़ा सा आगे ले जाएं और आर्म होल के हिसाब से देखें अब आपकी जो फिटिंग है कहाँ पर आ रही है, इस प्रकार से इसको रखें और ये देखिए आपकी जो आर्म होल की फिटिंग है वो इस जगह पर आ रही है, ठीक है। तो इस हिसाब से यहाँ पर आप ये देखिए ये मैंने निशान लगा दिया, इस निशान पर आपकी सिलाई आ जाएगी और इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाते हुए इस प्रकार से ये देखिए ये चार जोड़ मैंने काट लिए। अब ये चारों जोड़ों को यहाँ से अलग कर लेंगे और ये आपकी हो गई बाजू। ये देखिए इसको मैं सीधा करता हूँ। अब ये जो जोड़ हैं आपके इस प्रकार से लग जाएंगे, एक जोड़ इधर लग जाएगा, एक जोड़ आपका इधर लग जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से इस बाजू में भी लगाना है आपको। और जोड़ लगाने के बाद ये देखिए, और ये जो जोड़ होते हैं दोस्तों इससे बाजू आपकी जो है बढ़ जाती है, बिल्कुल आर्म होल के बराबर हो जाती है। और ये जोड़ नीचे की तरफ रहते हैं, ज़्यादा दिखाई भी नहीं देते। अब जोड़ लगाने के बाद जो आपका आर्म होल है बिल्कुल परफेक्ट एकदम से इसमें आ जाएगा। ये मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए इसको मैंने ऐसे रखा, ये मान लीजिए इसमें मैंने सिलाई लगा के जोड़ लगा दिया है। ये देखिए अब इस आर्म होल को जब आप नापोगे तो ये बिल्कुल इसके साथ एकदम परफेक्ट आएगा। ये देखिए, और रही बात ये जोड़ लगाने के बाद थोड़ी सी आपको यहाँ पर शेप देनी पड़ेगी, कटिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि यहाँ से थोड़ा सा छोटा बड़ा हो जाता है जब आप इसमें जोड़ लगाते हो, तो उसके हिसाब से इसकी आपकी हल्की फुल्की सी कटिंग कर लें इस प्रकार से। ये देखिए, तो इस तरह से दोस्तों अगर आपका आर्म होल छोटा कट गया तो वो भी मैंने आपको बता दिया आप कैसे बड़ा कर सकते हो। अगर बाजू छोटी कट गई तो बाजू में भी आप इस प्रकार से जोड़ लगा के बाजू को भी बड़ा कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी मेरी छोटी सी वीडियो जिसमें मैंने आपको आर्म होल से रिलेटेड कुछ जो टिप्स थे वो बताए हैं। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.